बस सबका यही फसाना है, गुरु आपके होने से ही तो रोशन हुआ ज़माना है। नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं DD HIMACHAL, हिमाचल के रंग दूरदर्शन के संग। मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट, आपकी दोस्त मेघा शर्मा और आज के कार्यक्रम इनसे मिलिए में हम आप सभी का हार्दिक स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। दर्शकों, हमारे आज के कार्यक्रम का विषय है ज्ञान के दीपक शिक्षक और इस विषय पर बातचीत करने के लिए आज स्टूडियो में बेहद ही खास शख्सियत हमारे बीच मौजूद है, जिन्हें 2023 का राज्य स्तरीय शिक्षक पुरस्कार भी दिया गया है। आप हैं दिलीप वर्मा जी। सर, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका स्टूडियो में आने के लिए।
नमस्कार। नमस्कार मैम। नमस्कार। नमस्कार मैम।
जी सर, अभी शिक्षक दिवस था तो थोड़ा सा हमारे दर्शकों को शिक्षक दिवस के बारे में बताएं और ये बताएं कि आपके जीवन में इस साल का शिक्षक दिवस किस तरह का रहा।
जी मैम। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा मैम कि जो शिक्षक दिवस का जो एक अवसर है, भारतवर्ष के पहले उपराष्ट्रपति और द्वितीय राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, उनके जन्म दिवस पे ये इसकी उनकी यादगार पे इसको मनाया जाता है।
जी।
उनके स्टूडेंट ने ये इच्छा जाहिर की कि हम आपके जन्म दिवस को एक आ, पूरे आ, सम्मान के साथ सेलिब्रेट करना चाहते हैं। तो इन्होंने आ, जो ये टीचर डे है, इन्होंने जो अपना जन्म दिवस है टीचर डे के लिए के रूप में समर्पित कर दिया। क्योंकि मैं कहना चाहूँगा मैडम कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ये महान शिक्षाविद, वक्ता और दर्शन शास्त्री दर्शन शास्त्री रहे हैं और इनका बहुत योगदान रहा है शिक्षा के क्षेत्र में।
जी।
जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस पे, तो जो हमारे भारतवर्ष की जो लिटरेसी रेट थी केवल 12 परसेंट थी।
जी।
तो सबसे पहले जो हमारा यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन फॉर्म किया गया, तो इनके चेयरमैन इनको अपॉइंट किया गया और उनके नेतृत्व में जो शिक्षा के क्षेत्र में जो नए नए सुधार उसकी लाने की पूरा प्रयास किया गया।
जी।
और साथ साथ मैं ये कहना चाहूँगा मैम कि जो सर्वपल्ली राधाकृष्णन, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, कई बार हमारे मन में क्वेश्चन ये उभरता है, उठता है कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सर्वपल्ली क्यों इनके नाम के साथ जोड़ा गया? इनके पेरेंट्स का एक सपना था कि सर्वपल्ली इनके गांव का नाम था, तो इनके पेरेंट्स चाहते थे कि आ, अपने इलाके को उजागर करने के लिए, हाईलाइट करने के लिए और उसको एक आ, ऑनर देने के लिए, सम्मान देने के लिए इनके नाम के आगे सर्वपल्ली जोड़ा गया।
जी। जी। तो सर आपके जीवन में इस साल का जो शिक्षक दिवस था किस तरह का रहा?
हाँ जी मैम। हाँ जी मैम। मैम, मैं बहुत अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ क्योंकि 5 सितंबर को महामहिम राज्यपाल जी द्वारा हमें सम्मानित किया गया और मैं एक अपने आप को एक भाग्यशाली मानता हूँ कि इस नोबल प्रोफेशन में एक बहुत बड़े एक प्रेस्टिजियस अवार्ड के साथ मुझे नवाजा गया है।
जी। जी।
और हर आदमी चाहता है, हर आदमी का एक सपना होता है कि मुझे और एक इस प्रोफेशन में या दूसरे प्रोफेशन में कि मुझे एक जो है कुछ ना कुछ एक मुझे रिकग्निशन मिले।
हम्म। जी।
तो मैं समझता हूँ कि ये हमारे विभाग द्वारा, शिक्षा विभाग द्वारा एक बहुत एक बहुत ही अच्छा एक जो एक रिवार्ड मैनेजमेंट में कि इसको और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहन देने के लिए कि इस एजुकेशन के फील्ड में हम एनर्जेटिक तरीके से और अच्छे से अच्छा काम करके बच्चों को उनके मुकाम तक पहुंचाएं।
जी। बहुत बहुत बधाई हो सर आपको।
जी मैम।
आपको जो है शिक्षा के क्षेत्र में, एजुकेशन के क्षेत्र में सराहनीय कार्य करने के लिए इस बार नवाजा गया है।
जी मैम। जी मैम।
लेकिन मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि एजुकेशन, शिक्षा की आपकी नज़रों में क्या मायने हैं?
जी। ठीक। सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा मैम कि एजुकेशन जो है ये एजुकेयर एक लेटिन वर्ड है, उससे डिराइव किया गया है, जिसका मतलब होता है ब्रिंग फोर्थ, मतलब बच्चे की जो छुपी हुई प्रतिभा है उसको किस तरीके से बाहर निकालना, क्योंकि हर बच्चे में कोई ना कोई किसी न किसी तरीके का कोई ना कोई एक खूबी होती है। हम कह सकते हैं जैसे कि हम आ, संस्कृत की बात करते हैं कि विद्या, विद्या जो है ये विद से डिराइव किया है, जिसका मतलब होता है जानना, मतलब कि हमें हर तरीके से जो है हर कॉन्सेप्ट को, हर कंटेंट्स को बच्चे बच्चे तक पहुंचाना है।
जी।
तो मैं चाह मैं मेरे ख्याल से मैं समझता हूं कि जो एजुकेशन है अपने डिफरेंट ऑब्जेक्टिव के साथ, चाहे हम बात करते हैं कि वोकेशनल एम की, चाहे हम डेमोक्रेटिक एम, सोशल एम या स्पिरिचुअल एम की बात करते हैं, ये उस बच्चे को उसके मुकाम तक पहुंचाने में सबसे बड़ा वेपन है एजुकेशन।
जी, दर्शक जैसे अभी अपनी टीवी स्क्रीन पर भी आपका प्रशस्ति पत्र देख रहे थे, तो सर बताएं कि जो आपको ये अवार्ड मिला है तो आपने किन-किन आयामों पे काम किया है जो आपको ये इस अवार्ड से नवाजा गया?
जी मैम। जी मैम। जी मैम, मैं समझता हूँ, ये मेरा मानना है, मेरा एक व्यक्तिगत तौर से मानना है कि आ, जो क्वांटिटेटिव एजुकेशन हमारा मकसद नहीं ना होना चाहिए।
जी। जी।
इस प्रोफेशन में हो कि क्वांटिटेटिव क्वांटिटेटिव कि हम बच्चे की केवल हम रिजल्ट तक ही सीमित रहे, हम क्वालिटेटिव एजुकेशन, और मेरा ये फोकस रहता है कि बच्चे की क्वालिटेटिव एजुकेशन में मैं ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकूँ। बात ये नहीं कि मैं चाहता हूँ कि फॉर्मल एजुकेशन और नॉन फॉर्मल एजुकेशन, क्योंकि नॉन फॉर्मल एजुकेशन जो है उन लोगों के लिए है जो ज़्यादातर हम कह सकते हैं कि जो जॉब करते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। उनके साथ कोई ऐसे साधन नहीं है कि वो फॉर्मल एजुकेशन में आ सकें। तो मैं समझता हूँ कि जो फॉर्मल एजुकेशन में जब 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 बच्चे ने उसमें एडमिशन ली है स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, तो बच्चे में दिखना चाहिए कि मैं स्कूल में जा रहा हूँ, कॉलेज में जा रहा हूँ और यूनिवर्सिटी में जा रहा हूँ। उसकी माँ से उसकी जो उसका कैलिबर है, उसकी डिफरेंट आइडेंटिटी, उसका पोटेंशियल से दिखना चाहिए कि हाँ ये बच्चा किसी स्कूल का, किसी कॉलेज का, किसी यूनिवर्सिटी का छात्र रहा है। तो मैं समझता हूँ मैम कि मुझे, जैसा आपने पूछा कि किस तरीके से मुझे अवार्ड, मैं क्लासरूम तक सीमित नहीं रहा।
जी। जी।
हाँ, मैंने जो अपनी जो मेरे जो बच्चे का सिलेबस है, बच्चे की पढ़ाई है, उसको एक माना है और उसके बाद जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ है उसमें बच्चे को हर तरीके से मैं उसको पार्टिसिपेट करने के लिए प्रोत्साहन दिया है। मैं कहना चाहूँगा मैडम कि जब मैं पहले स्कूल जो मेरा सीनियर सेकेंडरी नारग जिला सिरमौर में, तो मैंने वहाँ से मेरी बिगनिंग थी कि मैं बच्चे को पार्टिसिपेट करवाऊँ कल्चरल एक्टिविटीज़ के साथ, बच्चा पढ़ाई के साथ साथ कल्चरल एक्टिविटीज़ में डिबेट, डेक्लामेशन या फिर कल्चरल एक्टिविटीज़ में, और मैंने पार्टिसिपेट करवाना वहाँ से शुरू किया।
हम्म।
समय के साथ साथ मुझे और इंस्टीट्यूट में जाने का मौका मिला, जैसे सीनियर सेकेंडरी स्कूल सराहा में। सराहा में मुझे बहुत मौका मिला मुझे पार्टिसिपेट करवाने का। डॉक्टर हरिराम शर्मा जी हमारे प्राचार्य थे। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पे मैंने काम किया और मैंने स्टेट लेवल तक अपनी टीम को पहुंचाया सराहा स्कूल में। इसके अलावा मैंने यूथ पार्लियामेंट, जो एक कॉन्सेप्ट हमारे विभाग द्वारा जो उस टाइम पे शुरू हुआ था, उसमें पार्टिसिपेट करवाने के लिए पूरे तरीके से तत्परता से काम किया। आ गया मैं उसके बाद मैम बॉयज़ स्कूल सोलन में आया। मैं बताना चाहूँगा कि मैंने सोलन में बॉयज़ स्कूल, जो मेरा सोलन का स्कूल है, मैंने अपनी टीम को तीन बार यूथ पार्लियामेंट में, क्योंकि मुझे पुराना थोड़ा अनुभव भी था, और 2016 की जो हम थे स्टेट विनर।
जी।
हालांकि मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं ये नहीं सोच के चला कि मुझ मैं अंग्रेजी का प्रवक्ता हूँ, ये पॉलिटिकल साइंस का एक टॉपिक है या विषय है, मैंने ये चीज़ कभी नहीं मानी।
हम्म हम्म हम्म। जी।
और 2016 में हमारी टीम जो थी स्टेट में फर्स्ट आई थी हमीरपुर में, 17 में फिर हम स्टेट में फिर सेकंड आए, 18 में फिर मैंने अपनी टीम को बॉयज़ स्कूल सोलन की टीम को वहाँ पर ऊना में ले गया। और इसके साथ साथ मैं वन एक्ट प्ले की जो टीम है, मेरी टीम बॉय स्कूल सोलन की धर्मशाला दाड़ी में खुद टीम को लेके गया।
जी।
तो मेरा मतलब ये है कि बच्चे को केवल पढ़ाई तक ही सीमित ना रखा जाए, उसके साथ पढ़ाई नंबर एक है। किसी ने कहा भी है कि पढ़ाई एक है, अगर बच्चा साथ साथ को करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करता है तो आगे जीरो जीरो लगती जाएगी।
हम्म हम्म।
हाँ, पहले एक नंबर पे हमने पढ़ाई किया, कल्चरल एक्टिविटीज जीरो, फिर आगे एक के बाद जीरो जीरो लगती है, पार, यूथ पार्लियामेंट जीरो, वैल्यू बढ़ती जाएगी सौ, उसकी वैल्यू बढ़ती जाएगी।
यानी कि वैल्यू बढ़ती है जी, बहुत खूबसूरत।
और उसके बाद बच्चे ने पार्टिसिपेट किया, स्पोर्ट्स में किया, एनसीसी में, वैल्यू हज़ार हो गई, टेन थाउजेंड हो गई।
जी। बिल्कुल।
और मैं समझता हूँ कि उस इतने आज हमारी गवर्नमेंट जो है, सरकारें इस तरीके से हमारे खिलाड़ियों को, हमारे जो बच्चे दूसरे तरीके से को करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं तो उनके लिए बहुत ज़्यादा से ज़्यादा उनकी स्कोप्स खुल जाते हैं।
हम्म। जी। बेहद ही खूबसूरत सर, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी मैम।
आपके बैजेस से हम ये जान पा रहे हैं कि आपने आर्मी में भी सर्व किया है, तो सर उस एक्सपीरियंस के बारे में बताएँ।
जी मैम।
जैसे हम कहते हैं टीचिंग लर्निंग में ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग का एक कॉन्सेप्ट आता है, पॉजिटिव ट्रांसफ़र, तो आपका जो आर्मी का जो एक्सपीरियंस था वो आपके एज ए टीचर जब आपने काम करना शुरू किया, कैसे उसमें जो है हेल्प हेल्प हुई उससे?
जी मैम। जी मैम, मैं कहना चाहूँगा कि मुझे देश सेवा करने का बहुत एक मेरा एक तमन्ना थी कि मैं भारत इस देश की सेवा कर सकूँ, इस मातृभूमि की सेवा कर सकूँ, क्योंकि मैं एक आर्मी बैकग्राउंड में, मेरा मेरे पिताजी भी आर्मी बैकग्राउंड से हैं, उन्होंने पैंसठ की लड़ाई, इकहत्तर की लड़ाई में पार्टिसिपेट किया है, अपनी सेवाएँ इस इस देश को समर्पित की हैं।
जी। अरे बहुत खूब।
तो मैं मेरा भी ये तमन्ना थी तमन्ना थी कि मैं देश सेवा करूँ और मैंने मैं समझता हूँ कि मैं भाग्यशाली मानता हूँ कि मुझे देश सेवा करने का मौका मिला और मैंने आर्मी ज्वाइन ज्वाइन की, आ, अपनी मीडियम रेजिमेंट में ज्वाइन किया।
जी।
तो मैं समझता हूँ मैम कि मैंने डिफरेंट लोगों के, ऑल इंडिया लेवल के जो लोग थे उनके साथ काम किया, डिफरेंट कल्चर्स के बारे में मुझे मौका मिला, इवन मुझे डिफरेंट जगह पे जाने का मौका मिला, जैसे मैंने बॉर्डर पे भी नौकरी की है और मुझे डिफरेंट चैलेंजेस को फेस करने की वहाँ एक कह सकते हैं कि एक तरकीब मुझे आ, आने लग गई, समझ आने लगी कि किस तरीके से चुनौतियों का, चैलेंजेस का सामना करो।
हम्म। जी।
और मैंने चैलेंजेस को कभी आड़े आड़े नहीं आने दिया, चैलेंजेस के आगे मैंने कभी घुटने नहीं टेके। और इस तरीके से मैं समझता हूँ कि उसका फ़ायदा मुझे जो, क्योंकि कि टीचिंग जो एक प्रोफेशन, एक नोबल प्रोफेशन है, और मेरे एक सपना था देश सेवा के साथ साथ मेरा एक सपना था कि एक मैं टीचर बनूं। अगर मैं आर्मी के बाद से जो करूँगा, मैं जॉब करूँगा, तो मुझे एक अथॉरिटी अथॉरिटेटिव टीचर बन के एक नोबल प्रोफेशन पे मैं जाऊँ और अपनी सेवाएँ इस राज्य सरकार को दे सकूँ। और उसका मुझे फ़ायदा मिला क्योंकि मैंने आर्मी में बहुत स्ट्रगल किया। और इसके साथ साथ मैं कहना चाहूँगा कि आर्मी ने मुझे बहुत कुछ दिया। मैंने मैं ये साथ बताना चाहूँगा कि मैं, मैं क्योंकि मैंने आर्मी से ही मैंने लाइब्रेरी कोर्स किया, आर्मी से ही मैंने पीटी कोर्स किया और उसका फ़ायदा मुझे यहाँ पर जो मेरा टीचिंग प्रोफेशन है उसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो रहा है।
हम्म।
कई बार मैं बच्चों को जाता हूँ, बच्चों को मॉर्निंग असेंबली में ड्रिल्स ड्रिल करवाता हूँ, पीटी करवाता हूँ, बच्चों को मोटिवेट कर, करवा करता हूँ कि किस तरीके से आपने, अगर आप फोर्सेस ज्वाइन करना चाहते हैं, आप paramilitary army air force join करना या अदर जॉब में जाना चाहते हैं, तो मैं मुझे फ़ायदा मिला कि बच्चों को किस तरीके से ग्राउंड टेस्ट के बारे में बताऊँ, किस तरीके से रिटन टेस्ट क्वालिफाई करना है उसके बारे में बताऊँ। और साथ साथ कई बच्चे ऐसे हैं, कई बार मैं सोचता हूँ, कई बार बच्चे जो है मेरे एनडीए के लिए, सीडीएस के लिए जो बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर इसका प्रोसीजर क्या होगा, किस तरीके से सर्विस सिलेक्शन बोर्ड जो है हमने फेस करना है, इंटरव्यू कैसे फेस करनी है, उसके बारे में भी मैं उनको बताता हूँ मैम।
तो सर कहीं ना कहीं आपका जो ये डाइवर्स एक्सपीरियंस था आपके बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा है।
जी मैम। जी मैम।
अ, सर हम आर्मी की बात कर रहे हैं, सेना की बात कर रहे हैं, तो दो लाइंस अगर आप हमारे दर्शकों को सुना दें आर्मी या देशभक्ति से जुड़ी, तो उससे खूबसूरत तो क्या ही होगा।
जी। जी। जी मैम। मैम जैसे हम जानते हैं कि हमारा जो प्रदेश है हिमाचल प्रदेश वीर भूमि है।
जी।
सबसे पहले जो परमवीर चक्रा हिमाचल प्रदेश के मेजर सोमनाथ जी को मिला, उसके बाद हम बात करते हैं कि कितने जो वीर सूरवीर जिन्होंने अपनी इस मातृभूमि के लिए अपना बलिदान दिया, कैप्टन विक्रम बत्रा की बात करें और जैसे कैप्टन अमोल कालिया की, कि उनका कंट्रीब्यूशन जो है इस राष्ट्र के लिए अपना जीवन उन्होंने समर्पित कर दिया इस राष्ट्र के लिए।
जी।
तो मैं उनकी जो उनकी जो पुण्य आत्मा है उनकी आवाज़ जब हमारे कानों में सुनाई देती है तो मैं उन्हीं का मैसेज उन अपने जो श्रोता है उन लोगों को मैं पहुंचाना चाहता हूं कि आज़ादी की कभी शाम होने नहीं देंगे, शहीदों की कुर्बानी कभी बदनाम होने नहीं देंगे, बची हो एक बूंद भी गर्म लहू की भारत माँ के आंचल को कभी नीलाम होने नहीं देंगे, नीलाम होने नहीं देंगे।
जी। बेहद खूबसूरत, बेहद खूबसूरत।
तो ये एक मेरा मानना है कि हम लोगों को अपना पहले देश पहले है, सबसे पहला हमारा मकसद है कि देश सबसे हर आदमी अपने लिए जीता है, लेकिन राष्ट्र के लिए भी हम जीना सीख लें।
वाह! और कहा भी जाता है और जब शिक्षक की जब बात आती है वो हमारे समाज के, हमारे राष्ट्र के रचयिता होते हैं।
जी मैम। जी मैम।
सर ये तो आपका आर्मी एक्सपीरियंस था, आपने बताया कि उसके साथ साथ आपने अपना पीटी कोर्स किया और सारी चीज़ें करी, लेकिन जब आपने ठान लिया कि आर्मी के बाद मैं शिक्षक बनूंगा, तो आपने किस किस तरह से अपनी क्वालिफिकेशंस अर्जित करी उसके बारे में भी बताया, क्योंकि आपका जो डायमेंशन है वो काफ़ी ब्रॉड है, तो उसके बारे में हमारे दर्शकों को पता होना ज़रूरी है।
जी। जी मैम। मैं बताना चाहूँगा मैम कि education is the best weapon to change the world, कि एजुकेशन एक ऐसा हथियार है कि पूरे संसार को बदल सकता है।
जी।
मैं बताना चाहूँगा कि जैसे हमने पहले भी बताया कि मेरे सामने मेरी लाइफ में बहुत चैलेंजेस थे, मैं कभी घुटने नहीं टेके।
जी।
तो मैंने जब मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन की, मैं रजौरी में था बहुत, क्योंकि बॉर्डर इलाके पे था। मैंने एम ए इंग्लिश की वहाँ पर 96 में।
जी।
उसके बाद जब मैं आर्मी से आया था 98 में, उसके बाद मैंने अपनी एजुकेशन, अपनी क्वालिफिकेशन को जारी रखा मैं। तो मैंने उसके बाद अपनी जो पोस्ट ग्रेजुएशन मेरी हिस्ट्री में हुई आकर के, उसके बाद मैंने बीएड की आर्मी से आके, उसके बाद फिर मैंने एमएड की आर्मी से आके। तो मैं चाह समझता हूँ कि मेरे पास आज तीन पोस्ट ग्रेजुएशन इंग्लिश हिस्ट्री और एजुकेशन की है, साथ साथ बी एड बी एड भी मैंने की है। और इसके अलावा मुझे मौका मिला R I regional institute of English जो कि चंडीगढ़ में है, और पांच स्टेट्स के वहाँ पर टीचर्स आते हैं, पांच स्टेट्स के लेक्चरर आते हैं, जे एंड के, हिमाचल, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, यूटी के। मुझे भी शिक्षा विभाग की तरफ से भेजा गया और मैं अपने आप को एक लकीएस्ट मानता हूँ, मुझे मौका मिला। तो जब मैंने तीन महीने की ट्रेनिंग थी तो वहाँ पर भी ट्रेनिंग के दौरान देखा जाता था, तो मुझे वहाँ पर टीचिंग कंपटीशन हुआ और इस तरीके से मेरी वहाँ पर रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ इंग्लिश में मुझे सेकंड पोजीशन से नवाजा गया। तो इससे ज़्यादा मैं अपने आप को गौरवान्वित कैसे, मतलब इतना ज़्यादा अपने आप को गौरवान्वित महसूस करता हूँ कि इस प्रोफेशन ने मुझे, इस टीचिंग जो एक नोबल प्रोफेशन है, हर चीज़ दी है, हर चीज़ जो कि हम इसको परमात्मा की देन मान के चलते।
बहुत खूबसूरत। सर, जब हम बात करते हैं शिक्षा और शिक्षण की, यानी कि टीचिंग लर्निंग की, तो तीन डोमेन्स हम उनकी बात करते हैं।
जी। ठीक जी
तो आप किस तरह से उन तीनों डोमेन्स का, जब हम बात करते हैं कॉग्निटिव, इफेक्टिव, साइकोमोटर, तो आप किस तरह से इन तीनों डोमेन को ध्यान में रखकर अपने बच्चों को पढ़ाते हैं?
जी मैम, मेरा सबसे चीज़, मेरा ये फोकस रहता है कि जैसे हमने लर्निंग के तीन डोमेन्स की बात की है, कॉग्निटिव की बात की, अफेक्टिव और साइकोमोटर की।
जी।
कॉग्निटिव मतलब तीन एच पे मेरा फोकस है। तीन एच में क्या आ गया, कॉग्निशन की बात करते हैं, थिंकिंग मीन्स तीन एच हेड, और दूसरा एच जो हम बात करते हैं कि हार्ट, और तीसरा एच बात करते हैं हम हैंड। मीन्स सबसे पहला बोलती है हेड, हार्ट और हैंड, तीनों एच पे मैं फोकस रखता हूँ। कॉग्निटिव डोमेन्स की बात करते हैं कि knowledge, knowledge, understanding, application, analysis, synthesis और इवैल्यूएशन। बच्चे को सबसे पहले नॉलेज इंपार्ट करना है। हम बात करते हैं पहले एबीसी, जब हम उसके लेटर्स लिखते हैं, अभी भी मैं देखता हूँ कई बार हम किसी को हम आ, नहीं बोल सकते हैं, लेकिन बीच में कोविड का टाइम भी रहा, कई बच्चों को बी और डी का अभी भी कई चीज़ों का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है।
जी।
अंडरस्टैंडिंग, नॉलेज की बात हम बात करते हैं कि अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है। बच्चा उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर रहा है नहीं, उसकी एप्लीकेशन बहुत ज़रूरी है, फिर उसको एनालिस कैसे कर रहा है, उसको सिंथेसाइज कर रहा है। तो मेरा मतलब सबसे बड़ी बात ये चीज़ रहता है, फोकस रहता है कि कॉग्निशन पे, अफेक्टिव, अफेक्टिव डोमेन्स की बात करते कि रिसीव करना है, रिस्पॉन्ड करना है, वैल्यूइंग और कैरेक्टराइजेशन, मतलब बच्चे को उस लायक बनाना है कि उसके कैरेक्टर बिल्डअप हो।
जी।
एक टीचर लेक्चर करते हैं और सौ बच्चे को लेक्चर किया, एक बच्चे उनको बता के रखा कि हाँ स्पोर्ट्स के बहुत फ़ायदे हैं, और 99 बच्चा उस पर फोकस नहीं करता, एक बच्चे ने फोकस किया, नेशनल इंटरनेशनल खेल के आता, तो उसको फील करके हम उसको लर्निंग इम्पार्ट कर रहे हैं। बच्चे का कैरेक्टर को कैसे बिल्ड बिल्डअप करना है, अफेक्टिव डोमेन्स के दायरे में आता है। साइकोमोटर की बात करते हैं, जैसे हमारी सरकारें नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में भी इस पर फोकस किया है कि जो आप जो हमारी जो स्किल को कैसे डेवलप करना है कि जिसमें कि दिमाग और हैंड का साथ दोनों का कॉम्बिनेशन होता है और इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस। तो मैं मैम मैं कहना चाहूँगा कि तीनों डोमेन्स को देखते हुए बच्चे के कैलिबर्स, बच्चे का जो पोटेंशियल है, बच्चे का आईक्यू कितना है, आईक्यू लेवल कितना है, उन तीनों पे नज़र रखें और डिफरेंट स्किल्स के साथ, जैसे हम बात करते हैं स्किल्स की बात की, स्टिमुलस वेरिएशन की बात करते हैं, डिडक्टिव एंड इंडक्टिव अप्रोच की बात करते हैं, रीइंफोर्समेंट की बात करते हैं कि बच्चे को सहारा देना है, बच्चे को हम थोड़ा सहारा देंगे तो बच्चा सोचेगा कि हाँ मैं कर सकता हूँ।
जी। हम्म।
बच्चे को हम बोलेंगे नहीं तुम कुछ कर ही नहीं सकता, तो बच्चा नेचुरली जो करना चाहता भी है तो वो बच्चा थोड़ा पीछे हट जाएगा।
जी। जी।
मैम
सर, आपकी इसी बात से मेरे ज़हन में एक सवाल आ रहा है कि जब क्लास में हम देखते हैं, क्लास में तरह-तरह के बच्चे होते हैं, कुछ गिफ्टेड चिल्ड्रन होते हैं, कुछ एवरेज होते हैं, कुछ बिलो एवरेज होते हैं, तो जो एकदम जो वीक बच्चा होता है कहीं ना कहीं पीछे छूट ही जाता है।
जी जी जी
तो आप अभी जिस स्कूल में कार्यरत हैं, आप किस तरह से स्पेशली जो वीकर सेक्शन की अगर बात करें, जो बच्चा है जो पढ़ाई में उतना अच्छा नहीं कर पा रहा या जो भी रीज़न है उसके, तो उन बच्चों के लिए स्पेशली आप क्या-क्या कदम उठा रहे हैं?
मैम मैं आजकल government senior secondary school Wasni जिला सिरमौर, सबसे पहले तो मैं इस संदर्भ में जो परमार साहब की, डॉक्टर यशवंत परमार साहब की जो जन्मस्थली है उस उनको प्रणाम करता हूँ।
जी, बिल्कुल।
वहाँ से वासनी से 20-25 किलोमीटर बागथन जगह पड़ती है। मैं एक भाग्यशाली मानता हूँ कि उस जगह पे, उस पवित्र जगह पे, परमार साहब की धरती पे मुझे काम करने का मौका मिला है। तो जैसे कि आपने कहा, और साथ साथ मैं ये अपने स्कूल के बारे में भी कहना चाहूँगा, मैं वासनी स्कूल में हमारे प्रधानाचार्य जी श्री रवि पंवर जी और साथ साथ जो हमारे वासनी स्कूल के जो वर्दी टीचर्स है और वहाँ के जो लोकल जो लोग हैं, उन लोगों का बड़ा सहयोग रहा। आपने मेरे से सवाल किया है कि वीक बच्चों के लिए, जो बच्चा मेडियोकर है, थोड़ा नीचे निचले स्तर का, उनके लिए क्या करते हैं?
जी।
तो मैंने मैं, मैं समझता हूँ कि मैं उन बच्चों के लिए आ, कोशिश करता हूँ कि अगर हमारा बच्चा वो काम तय मतलब उसको ये नहीं कर पा रहा है, नहीं समझ पा रहा है उस उसके, तो मैं उनके लिए एक्स्ट्रा क्लासेस का प्रावधान करता हूँ। कोशिश कर रहा हूँ मैं, जब पहले भी मैं नारक स्कूल में रहा हूँ, सरसू में रहा हूँ और वासनी में रहा हूँ, वासनी में आजकल हूँ और सराहा में रहा हूँ, तो मेरा ये फोकस रहता है कि जो वीक बच्चे हैं मैडम उनको कैसे उठाए। मैंने कभी ये परहेज नहीं किया कि प्लस वन प्लस टू के बच्चे को मैं शुरू से शुरुआत मतलब शुरू से उनको सिखाने से उनको प्रॉब्लम आएगी।
जी।
मैंने उस चीज़ का कभी गुरेज नहीं किया। मैंने उनको स्टार्टिंग से जो लेटर्स है, अल्फ़ाबेट्स है, उनको सिखाने के लिए किया ताकि बच्चा आने वाले टाइम पे वो कभी धोखा ना खाए। तो मैं समझता हूँ कि जो वीक बच्चे हैं उनके लिए मैं क्लासेस लेता हूँ और जो बच्चा अगर 60-70 नंबर लेने वाला बच्चा, मैं उनको देखता हूँ कि बच्चे तुम्हारे को 90, 95, 98 मार्क्स कैसे आते हैं, उनके लिए भी मैं क्लासेस का प्रावधान करता हूँ। और इसके लिए मुझे बहुत वहाँ के स्थानीय लोग, वासनी के स्थानीय लोगों का मैं शुक्रगुजार हूँ कि पूरे के पूरे मैं एक बहुत सरप्राइज होता हूँ कि पूरी क्लास मेरी जो पूरे बच्चे हैं उस टाइम पे एक्स्ट्रा क्लासेस, हालांकि वहाँ कैश क्रॉप होती है, लेकिन फिर भी वो अपने बच्चे को स्पेयर करते हैं मेरे एक्स्ट्रा टाइम के लिए।
जी। बेहद खूबसूरत।
हाँ जी।
जी सर, आपके साहित्य में भी रुचि है और आपने एक बुक भी लिखी है, उसके बारे में हमारे दर्शकों को बताएं।
जी मैम। जी मैम। मैम मेरी ये किताब है, ये ब्रह्मी द एटर्नल ट्रेजर। मैंने ये किताब अपनी माँ के नाम से लिखी है, उनको डेडिकेट की है कि Brahmi the eternal treasure. 65 poems है इसमें। तो मेरा साथ साथ साहित्य में भी बहुत रुचि है, क्योंकि मैं जब आ, वासनी स्कूल में, जिसमें सरां स्कूल में था, तो मुझे तीन बार चीफ एडिटर बनने का वहाँ पर मौका मिला। तो तीन बार मैं चीफ एडिटर रहा कि मतलब बच्चे का सर्वांगीण विकास करना ही शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है। Means holistic development is the objective of education. और तीन बार मैं वहाँ पर चीफ एडिटर रहा। बॉयज़ स्कूल सोलन में आया, मुझे वहाँ पर फिर चीफ एडिटर की ड्यूटी दी गई और मैं लगभग चार पाँच बार चीफ एडिटर का ड्यूटी परफॉर्म। अभी भी मैं जिस स्कूल में हूँ वहाँ पर भी हम मैगजीन स्कूल की जो पत्रिका है उसको बाहर निकालने वाले हैं, क्योंकि मतलब बच्चे to release the latent and unsprouted talent of young words, ये सबसे बड़ा माध्यम है कि बच्चे को एक लेखक, एक कवि किस तरीके से बनाया जाए।
जी।
और हम मैं समझता हूँ कि एक सबसे बड़ा माध्यम हमारा स्कूल मैगजीन है कि बच्चा आगे आएगा, आर्टिकल्स देते और इस तरीके से बच्चे में कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है।
जी सर।
और सबसे बड़ी बात, एक मुख्य उद्देश्य हमारा एजुकेशन कि बच्चे को कॉन्फिडेंस, बच्चे की कॉन्फिडेंस को किस तरीके से बिल्डअप किया जाए।
बहुत खूबसूरत। जी। जी सर, कहा जाता है कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो आपका डेडिकेशन और आपका जो हार्ड वर्क है वो तो हमें दिख रहा है, लेकिन वो पर्दे के पीछे के वो कौन लोग हैं जिन्होंने आपको हमेशा सपोर्ट किया, उनके बारे में भी बताएं ज़रा।
हाँ जी। सबसे पहले पर्दे के पीछे कह सकते हैं हम कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट मैं बताऊंगा कि सबसे पहले मैं अपने माँ बाप श्री ख, मैंने मेरे पिताजी का नाम श्री खजाना राम, मेरी माताजी का नाम श्रीमती ब्रह्मी देवी, उन उनकी ब्लेसिंग की बदौलत मैं आज इस मुकाम पे हूँ। साथ साथ अगर मैम, अगर आप रियली रियल मायनों में पूछिए कि आपको अवार्ड मिला है तो मैं अपनी पत्नी रजनी वर्मा को ये अवार्ड समर्पित करता हूँ कि क्योंकि उनकी बदौलत मुझे ये अवार्ड मिला।
बहुत खूबसूरत।
उन्होंने कभी नहीं पूछा क्योंकि मेरा एक मकसद रहा है।
जी।
मैंने भी, मैंने जब भी एक्टिविटीज़ तैयार की है, जितने जैसे हमने बात की कि पाँच छः बार मैं स्टेट में पार्टिसिपेट करवाया तो मैंने कभी बच्चों की क्लास मिस नहीं होने दी। मैं क्योंकि बच्चे की क्लास मिस उस मिस होने पे कभी मैंने एक्टिविटी तैयार नहीं की। एक्स्ट्रा टाइम्स या सुबह या शाम, मेरी वाइफ ने कभी नहीं पूछा कि आप सेकंड सैटरडे है, संडे है, आप संडे को कहाँ जा रहे हैं, तो मैं अपनी वाइफ रजनी देवी को ये अवार्ड समर्पित करता हूँ।
जी।
और साथ साथ मेरे ससुर साहब हैं श्री मनीराम वर्मा जी, उन्होंने मुझे बहुत मोटिव किया। अगर आप प्रोफेशनल गुरु की बात करें, मेरे प्रोफेशनल गुरु श्री सी प्रभाकर जी, और साथ साथ जिन जो इनडायरेक्ट जिनका सपोर्ट रहा मैडम पुष्पा कांडा जी, जो कि डिप्टी डायरेक्टर के पद से रिटायर हुए, श्री विपेंद्र काल्टा जी, श्री सुधीर जी, श्री
बहुत खूबसूरत सर।
प्रभाकर प्रभाकर जी, और हाँ जी मैम।
यानी कि बहुत से लोग रहे जिन्होंने सपोर्ट किया आपको। सर जाते-जाते आप क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
मैम मेरा ये मैसेज है कि अपनी डेडिकेशन, पैशन और जो एक अपनी पंक्चुअलिटी है उसको उसके साथ साथ अगर हम अब चलेंगे तो हम ज़रूर अपने उस मुकाम पे पहुंचेंगे। और मैं अंतिम अंतिम पंक्तियाँ रखना चाहूँगा कि जो टीच एक टीचिंग कम्युनिटी की तरफ से कि हर प्रोफेशन का एक ना कोई कोई ना कोई गुरु होता है, तो मैं कहना चाहूँगा कि सुंदर सुर सजाने का साज बनाता हूँ, नो सिखिए परिंदे को बाज बनाता हूँ, चुपचाप सुनता हूँ बातें सभी की, तभी तो दुनिया बदलने की आवाज़ बनाता हूँ।
जी।
समुद्र तो परखता है हौसले कश्तियों के, मैं टूटी कश्तियों को भी टूटी कश्तियों को भी जहाज बनाता हूँ। बनाए चाहे चाँद पे बुर्जे खलीफा, मैं कच्ची ईंटों से ही ताज बनाता हूँ, कच्ची ईंटों से ही ताज बनाता हूँ।
बहुत, बहुत खूबसूरत दिलीप जी। बहुत-बहुत धन्यवाद, आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा।
धन्यवाद। Thank you, thank you.
और आपके जैसे शिक्षक जो अपने अपना जीवन जो है बच्चों को संजोने में लगे हैं, एक राष्ट्र का निर्माण करने में लगे हैं, उनको शत-शत नमन है। आज के इस कार्यक्रम में इतना ही, बने रहिए DD HIMACHAL के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।